हलो फ्रेंड मेरी यूटूब चैनल इंडिया मिशन 2.0 में आपका स्वागत है तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर किसी के चैनल का मोनिटाइजेशन रजिक्ट किया जाता है तो उसको रियूज़ कॉंटेक्ट आने के बाद प्रोब्लम कैसे सोल्व करते हैं कि मैं 100% कॉपिराइट वीडियो का स्वालूशन देने बाला हूं तो पहले आपका भी चैनल का मोनिटाइजेशन रजिक्ट कर दिया गया है यानि आपकी चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 वाच आवर टाइम पूर चुका है फिर भी आपको रजिक्ट कर दिया गया है और कि आपका चैनल मोनिटाइजेशन हो सगे तो चलिए पहले में लेकर चलता हूं कि मेरा एक चैनल है जो की विज्ब ऊसका मोनिटाइजेशन क्रूशन कर दिया यह मेरे म्यूजिक का चैनल 3 D music mix आप यूटूब पे सार्च कर सकते हैं और इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जबकि मेरा चैनल पर 1000 प्लस सब्सक्राइबर है और 4000 गंटा वाचावर है तो अब मैं चलता हूँ मोनिटाइजेसन में लेकर चैनल का डेश्बॉर्ट से हटकर मोनिटाइजेसन में लेकर चलता हूँ और आपका दिखाने वाला हूँ कि क्या क्या आया है आप दीख सकती हूँ तो यह मेरे मोनिटाइजेसन का पेज ओपिन होता है चैनल मोनिटाइजेसन का और यहां पर सो हो रहा है reuse content यहां देख सकते reuse content यहां बताया जा रहा है reuse content means आप समझ सकते हैं reuse content बताया जा रहा है तो reuse content यहां मतलब आपने अगर कोई भी वीडियो डाला है जब कहाँ आप देख सकते subscriber 1000 पलस और वाचावड तो 15000 पलस हैं आपे reuse content के मतलब है कि अपने कोई वीडियो copyright है और आपके आपका कोई भी content नहीं match हो रहा है यानि कि आपने नहीं face वाला वीडियो डाला है और नहीं voice वाला डाला है तो आप कैसे अब अपने channel को apply कर सकते हैं रही apply कर सकते हैं पे तो चलिए पहले मैं check कर लेता हूँ अप वीडियो में जाकर यानि कि मेरा कौन सा वीडियो copyright है आया है और कौन सा वीडियो पर तो यहापे मैं open करता हूँ तो यहाँ शुरू में ही copyright काता है यानि कि अगर इस problem को solve करना है तो आपको सबसे पहले जिस पर copyright आया है जो भी वीडियो आपको copyright है आया है वो वीडियो को अपने चैनल से हटा देना है या music का चैनल हो या कोई भी चैनल हो आपको अगर reused content आया तो आपको पहले नंबर आपकी चैनल से वो वीडियो हटा देना है और वो चैनल से अगर आप वीडियो हटाते है तो आपका कुछ solution मिल सकता है तो आप वो चैनल से वीडियो हटाईएगा मैं आपको बताता हूँ ये जो भी भी आपको copyright का front आप लगा है तो उसको अगर आपके पास लंबा है तो आप उसमें अगर चोटा-चोटा status आपके पास है या फिर बड़ा वीडियो है तो उसमें देखे आपका copyright किस कारण लग रहा है अगर आप ट्रीम हो रहा है वो वीडियो तो ट्रीम करके copyright रहे है अगर नहीं ट्रीम हो रहा है तो आप उसको डारेक्टी स्लेक्ट केज़े और more option पे जाकर यहाँ पे डिलेट फोर इवर कर देना ही आपके लिए अच्छी रहेगी तो आप यहाँ पे डिलेट फोर इवर कर देजेगा और वो वीडियो आपकी चैनल से डिलेट हो जाएगा जो भी आपका है चाहिए आप 200 वीडियो 300 वीडियो डाले हैं आपको लिए अपना पड़ेगा और आपको एक अपना अपना पड़ेगा अगर बात कर लेए तो आपको सिर्फ एक काम करना है आपको फेस वाला वीडियो बना लेना है या फिर आपको आपका एक अपना ओड़ेगा जिससी आपका अगर चैनल दुवारा रिप्ले यानि कि दूसरा वार अगर मॉनिटाइजेशन ले जाता है तो जो यूटूब का जो हेट रहता है वो आपके वीडियो को चेक करें कि हाँ आपने एक फेस वाला वीडियो और एक अडियो वाला वीडियो बनाया है तो आपके चैनल को मॉनिटाइजेशन हंडेट परसंट सक्सेस कर दिया जाएगा क्योंकि आपका तो सब्सक्राइबर वन आवर पूरा हुआ है एक हजार सब्सक्राइबर एंड 4000 आवर वाच्टाइम पूरा हुआ है जिससे आपको सि चैनल पर अपलोड कर देना अगर आपका चैनल मॉनिटाइजेशन होन हो जाता है तो आप उसे डिलेट भी कर सकते हैं उसके वाद आप म्यूजिक का कोई भी वीडियो डाल सकते है अपना नो कॉपी राइट एंड नो मॉनिटाइजेशन ओफ होगा तो यही एक ट्रिक है हन्डेट पर्शंट सोलूशन मैं नहीं है दियां कि सारे जो भी जितनका व रियूज्ट कोंटेंट आया है जिनका भी कार अपना एक ही गाम कीजिए जो वीडियो पे कॉपी राइट आए उसे हटा दीजिए एक वीडियो आप बना लेजे फेस वाला एंड एक वीडियो ब पादी के साथ बोलता हूं आपका चैनल मोनिटाजेशन होगा क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा हुआ है और मैं प्रूब भी आपको जल्दी दिखाने वालों तो मेरे चैनल के साथ बने रहे हैं ऐसे होट्रिक्स के लिए तो मेरे चैनल को अब सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के पास सेर के जिए ताक्यूट का भी प्रोब्लम सोल्व हो थैंक्यू और में आपको तकीजिए। झाल